सो गाइज, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं facebook page par video upload करने का सही तरीका क्या है। अपलोड करते वक्त आप लोग कौन-कौन सी गलती करते हो जिससे आपका वीडियो वायरल नहीं होता है। भाई आप मार्केट से चिकन खरीद के लाओ या कितना भी अच्छा सब्जी खरीद के क्यों ना लाओ, लेकिन अगर आप उसमें प्रॉपर वे में सही से सब्जी मसाला, तेल, नमक, मिर्चा, हल्दी नहीं डालोगे तब वो खाने में अच्छा ही नहीं लगेगा। लेकिन अगर आप सिर्फ एक आलू की ही सब्जी क्यों ना बनाओ, अगर उसमें आप अच्छे से सब्जी मसाला डालते हो, अच्छे से नमक, तेल, हल्दी, मिर्चा सब कुछ डालते हो, तब वो खाने में बहुत अच्छा लगेगा। ठीक उसी प्रकार भाई आप वीडियो बनाने में कितना ही मेहनत क्यों ना कर लो, लेकिन अगर उसमें प्रॉपर वे में टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन वगैरह अच्छे से नहीं लिखते हो तब आपका वीडियो कभी वायरल नहीं होगा। आप सिर्फ मेहनत करते रह जाओगे और आपका वीडियो वायरल नहीं होगा। तो वही जो होता है ना, वही पोस्ट करने का जो सबसे बेस्ट तरीका है वो मैं आज के इस वीडियो में सिखाने वाला हूं। तो जाहिर सी बात है वीडियो आपको जरूर से पसंद आएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि अंत में मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिससे आपका वीडियो इंस्टेंट यानी कि तुरंत वायरल हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो facebook page par video upload करने का दो तरीका होता है, पहला होता है मोबाइल फोन से और दूसरा होता है लैपटॉप से। तो चलिए सबसे पहले मैं मोबाइल फोन से किस प्रकार से वीडियो अपलोड करने का बेस्ट ऑफ द बेस्ट तरीका है वो सिखा देता हूं, फिर इसके बाद मैं आपको लैपटॉप से भी किस प्रकार से अपलोड किया जाता है वो भी मैं आपको बता दूंगा। यार ये हमारा क्रैश कोर्स का पांचवा वीडियो है जो कि मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सिखा रहा हूँ। तो अभी तक से आपने पिछले वीडियो नहीं देखा है तो जाकर देखिए यार, प्लेलिस्ट में होगा। मैं आपको एकदम स्टेप बाय स्टेप शुरुआत से एकदम बेसिक लेवल से एक एक सेटिंग करके बताऊंगा। बस आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिए और ठीक इसी प्रकार से प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा। चलिए मैंने अपने मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लिया है जो कि इस साइड चल रहा होगा। स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करने के बाद सबसे पहले आपको अपना प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद जिस प्रकार से यूट्यूब का वाई टी स्टूडियो ऐप होता है, ठीक उसी प्रकार से facebook का भी एक facebook क्रिएटर स्टूडियो ऐप होता है, जो कि आपको प्ले स्टोर पे जाके सर्च करना है क्रिएटर स्टूडियो और यहाँ से आपको इस ऐप को डाउनलोड करना है। इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपका जो भी facebook बड़ा वाला ऐप में जो भी आईडी लॉगिन रहेगा उस आईडी को ये ऑटोमेटिक स्विच करके यहाँ से लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन करने के बाद सिंपली यहाँ से आपको अपने page पे क्लिक कर लेना है और यहाँ से आपका page लॉगिन हो जाएगा। Page लॉगिन होने के बाद देखिए यहाँ पे आपके सामने ऊपर की साइड में एक कलम वाला आइकन रहेगा, देन आपको कलम वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कलम वाले आइकन पे क्लिक कीजिएगा, देखिए आपके सामने तीन ऑप्शन आ जाए, वीडियो, फोटो एंड लाइव। तो हमको यहाँ से क्या करना है, हमको यहाँ से वीडियो अपलोड करना है। देन आपको वीडियो पे क्लिक करना है। जैसे ही आप वीडियो पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने आपका गैलरी खुल जाएगा। तो गैलरी खुल जाएगा तो यहाँ से आपको जो वीडियो अपलोड करना है, जो वीडियो को आपने ऑलरेडी एडिट कर रखा है या फिर जो वीडियो को आपने क्रिएट कर रखा है, आपको वो वीडियो चूज कर लेना है। तो यहाँ से मैं यहाँ से अपने वीडियो को यहाँ से चूज कर लेता हूँ। वीडियो को चूज करने के बाद देखिए आपका वीडियो जिस भी टॉपिक पे है वहां से आपको पर्टिकुलर वो टॉपिक लिख देना है। तो जैसे कि मान लीजिए कि मेरा फर्स्ट ब्लॉग है तो मैं यहाँ से लिख देता हूँ माई फर्स्ट ब्लॉग।
माय फर्स्ट ब्लॉग लिख के और यहाँ से मैं एक दिल दे देता हूँ। वैसे ही आपको भी एकदम सेम टू सेम एक बढ़िया सा टाइटल लिख देना जो कि आपका वीडियो का टाइटल हो और थोड़ा सा देखने में जो है अट्रैक्टिव लगे। टाइटल चूज करने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ से टाइटल में ही आपको एक दो हैशटैग यूज करना है। तो मेरा है फर्स्ट ब्लॉग, तो यहाँ से फर्स्ट ब्लॉग यहाँ से हैशटैग यूज कर लेता हूँ और यहाँ से ब्लॉग यहाँ से हैशटैग यूज कर लेता हूँ। देन इसको कॉपी कर लेना है, सिलेक्ट ऑल, और कॉपी करने के बाद यहाँ से डिस्क्रिप्शन में भी इसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ से आपको डिस्क्रिप्शन पूरा का पूरा कम से कम 100 वर्ड आपको भरना है, ठीक है। 100 वर्ड में क्या भरना है, हेलो दोस्तों ये मेरा फर्स्ट ब्लॉग है, आप लोग देखिए और प्यार और सपोर्ट दीजिए। और फिर उसके बाद क्या करना है कि मेरा first blog first blog viral कैसे करें, माई फर्स्ट ब्लॉग, फिर फर्स्ट ब्लॉग वायरल कैसे करें। आपको अच्छे से जो भी आपने वीडियो में क्रिएट कर रखा है वो अच्छे से आपको डिस्क्रिप्शन में लिख के यहाँ से सिंपली आपको डन कर देना है। डिस्क्रिप्शन लिखा जाने के बाद यहाँ से देखिए थंबनेल बनाना है। तो थंबनेल जो है देखिए facebook में थंबनेल उतना मैटर नहीं करता, जो कि मैंने आपको पिछले वीडियो में जिस प्रकार से वीडियो बनाने के लिए बताया था ठीक उसी प्रकार से आपको वीडियो बनाना है, ठीक है। अगर से यहाँ से थंबनेल ऐड करना चाहते हैं तो ऐड पे क्लिक करना है। ऐड पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपना थंबनेल अपलोड है, थंबनेल पे क्लिक करके थंबनेल भी अपलोड कर सकते हैं, और नहीं तो चूज फ्रॉम वीडियो पे क्लिक करके आपको जहाँ से वीडियो का थंबनेल काटना है वहाँ से आपको यहाँ से ऐड थंबनेल पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से आपका थंबनेल जो है वीडियो से ही क्रॉप हो जाएगा। तो यहाँ से देखिए मेरा थंबनेल क्रॉप हो चुका है। क्रॉप होने के बाद सिंपली आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ से आपके सामने एक पब्लिश का ऑप्शन आ जाएगा। देन जैसे ही पब्लिश कीजिएगा देखिए आपके सामने आपका वीडियो यहाँ से पब्लिश होने लगेगा और यहाँ से आपका वीडियो सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगा। लेकिन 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 भाई अगर आप मोबाइल से अपने वीडियो को अपलोड करते हो तो ना ही आपके सामने टैग्स लगाने का ऑप्शन आएगा, ना ही आपके सामने कैप्शन चूज करने का ऑप्शन आएगा और ना ही आपके सामने कोलाबरेशन का ऑप्शन आएगा। यार आप जानते हो अगर आप एक नए क्रिएटर हो या फिर अगर आप अभी अभी वीडियो अपलोड करना स्टार्ट ही किए हो तो आप जानते हो कि टैग एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है वीडियो को वायरल करने के लिए। तो चलिए अगर मैं आपको डेस्कटॉप मोड में सिखाता हूं तो वहां पे आपको सब चीज का ऑप्शन मिलेगा, जब वहां से ज्यादा आपको रीच मिलने के चांस है। तो चलिए इसके लिए आपको क्या करना है कि आपके पास अगर एक लैपटॉप है तो उसमें सिंपली आपको क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है। अगर आपके पास लैपटॉप नहीं है, मेरे ज्यादातर ऑडियंस के पास लैपटॉप नहीं होगा, तो यहाँ सिंपली आपको क्या करना है कि आपका मोबाइल का क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद डेस्कटॉप साइट को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप डेस्कटॉप साइट को ओपन कीजिएगा, को ओपन करने के बाद यहाँ से आपको क्या सर्च करना है, क्रिएटर स्टूडियो फॉर facebook. जैसे ही आप creator studio for Facebook search करते हैं तो यहाँ यहाँ से आपके सामने देखिए एक क्रिएटर स्टूडियो का एक आपके सामने फर्स्ट वेबसाइट आ जाता है। देन इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक कीजिएगा तो देन आपको आपके सामने देखिए कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। अगर आपने अपने मोबाइल में पहले से ही क्रोम ब्राउजर में अपने facebook को लॉगिन कर रखा था तब आपके सामने आपका जो है क्रिएटर स्टूडियो खुल के आ जाएगा। लेकिन अगर आपने अपने क्रोम ब्राउजर में अपने facebook को लॉगिन नहीं कर रखा था तो यहाँ से आपके सामने लॉगिन करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो सिंपली इसको अपना आईडी पासवर्ड डाल के आप लॉगिन कर लीजिएगा।
लॉगिन करने के बाद देखिए यहाँ से Upload a video पे यहाँ पे भी आप क्लिक करके वीडियो को अपलोड कर सकते हैं, या फिर क्रिएट ए न्यू पे क्लिक करके यहाँ से भी देखिए आपके सामने Upload a video का ऑप्शन आ जाएगा। तो देन आपको Upload a video पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने आपका गैलरी खुल जाएगा। गैलरी खुलने के बाद आपको अपना वीडियो चूज कर लेना है। वीडियो जैसे ही चूज कीजिएगा देखिए आपके सामने फिर कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आएगा और देखिए यहाँ से आपका वीडियो अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। स्टार्ट हो गया तो यहाँ से आपको वीडियो का टाइटल लिख लेना है, जिस प्रकार से मैंने बताया उसी प्रकार से। तो यहाँ से मैं अपने वीडियो का टाइटल लिख लेता हूँ, माय फर्स्ट ब्लॉग, ठीक है। और यहाँ से टाइटल में ही दो तीन अच्छे अच्छे हैशटैग लगा देना है। देन इसको सेलेक्ट ऑल करके कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद यहाँ से डिस्क्रिप्शन में पेस्ट करना है। डिस्क्रिप्शन में पेस्ट करने के बाद डिस्क्रिप्शन में आपको अच्छे से 100 वर्ड भर लेना है। 100 वर्ड भरने के बाद देखिए यहाँ से अब आ जाता है थंबनेल की बारी। से देखिए थंबनेल जो है आपको खुद क्रिएटर स्टूडियो सजेस्ट करता है, या फिर चूज ए फ्रेम पे क्लिक करके यहाँ से वीडियो का क्रॉपिंग पार्ट को आप कर सकते हैं, या फिर अपलोड इमेज पे क्लिक करके यहाँ से आप अपने इमेज को भी जो कि आपने ऑलरेडी अगर थंबनेल बना रखा है तो उसको अपलोड कर लेना है। जैसे इतना काम करने के बाद देखिए यहाँ से आपको आपके सामने सेलेक्ट ए लैंग्वेज का एक ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट करके मेरा लैंग्वेज है हिंदी, तो यहाँ से हिंदी पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ से आपका लैंग्वेज सिलेक्ट हो गया। लैंग्वेज सिलेक्ट होने के बाद देखिए आपके सामने यहाँ से एक सी मोर का ऑप्शन आ जाएगा। देन आपको सी मोर पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप सी मोर पे क्लिक कीजिएगा देखिए आपके, आपके सामने यहाँ से टैग्स एंड कोलाब्रेशन का ऑप्शन आ जाएगा। तो देन इसको सिंपली जैसे ही आप ऑन करते हैं तो यहाँ से आपके सामने आपका टैग डालने के लिए आ जाएगा। तो आपका जितना भी टैग है टोटल टैग आप डाल लीजिएगा। टैग डालने के बाद जैसे ही आप देखिए ये तीर वाला आइकॉन पे आप क्लिक कर दें तो ये आपका जो है टैग टोटल का टोटल यहाँ से आपका टैग बन जाएगा। यहाँ से आपको क्या करना है, टैग्स में यहाँ से आपको 300 वर्ड कम से कम भर लेना है। My first blog, first blog, my life first blog, my daily first blog, जिस प्रकार से आपका वीडियो है ठीक उसी प्रकार से आपको अच्छे अच्छे जो है 10-15 टैग्स उठा लेना और यहाँ से टैग्स आपको डाल लेना है। टैग्स डालने के बाद देखिए अब टोटल चीज हो गया। लेकिन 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 जिन्होंने वीडियो को पूरा स्किप कर दिया होगा, नहीं देखा होगा, तो उनके सामने लगेगा लगेगा कि भैया यहाँ से तो पब्लिश करने का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। तो भाई ट्रिक तो यही है कि अगर आप मोबाइल से अपलोड करने जाते हो क्रोम पे तो आपको पब्लिश करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। लेकिन देखिए यहाँ से आपके सामने एक, एक छोटा सा तीर का ऑप्शन है। देन आपको सिंपली इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा, ठीक इस पे आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक कीजिएगा तो देखिए यहाँ पे से आपको आपके सामने आ जाएगा एग्जिट विदाउट सेविंग, ठीक है। तो हमको क्या करना है कि सेव एज ड्राफ्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेव एज ड्राफ्ट पे क्लिक कीजिएगा तो देखिए यहाँ से आपका वीडियो जो है धीरे धीरे सेव होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ से आपका वीडियो सेव होने के बाद देखिए आपका वीडियो कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। जैसे ही आप सेव ए ड्राफ्ट पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने देखिए कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाता है। Edit post, preview post and schedule post. ये अगर ये ऑप्शन आपके सामने नहीं आता तो इस पर टैप करने पर आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा। तो हमको एडिट पोस्ट पे सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एडिट पोस्ट पे क्लिक कीजिएगा तो देखिए आपके सामने दो ऑप्शन खुल के आ जाएगा, create a post and publish post. हमको पब्लिश पोस्ट पे जाना है तो देन हमको पब्लिश पोस्ट पे सिंपली मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही पब्लिश पोस्ट पे क्लिक कीजिएगा तो देखिए आपके सामने यहाँ से publish now, schedule and save a draft पे हमको क्लिक कर देना है। तो मेरा टिक है सेव ए ड्राफ्ट पे, तो मैं पब्लिश पे क्लिक करके यहाँ से देखिए, अगर मैं नीचे जाता हूँ, यहाँ से मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ तो पब्लिश का ऑप्शन आ जाता है। देन मैं आप जैसे ही पब्लिश पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ से मेरा वीडियो जो है सक्सेसफुली पब्लिश हो जाता है। अब बात कर लेते हैं भाई मेरा वीडियो तो पब्लिश हो गया, अब बात कर लेते हैं कि हर वीडियो की तरह जो यहाँ तक वीडियो में रुके हैं मैं उनको थोड़ा सा सीक्रेट बता देता हूँ। वीडियो पब्लिश होने के बाद यार आप तो एक नए क्रिएटर हैं तो आपका वीडियो वायरल कैसे होगा? तो भाई हमको अपना वीडियो को खुद ही वायरल करवाना पड़ेगा। तो वीडियो को वायरल कैसे करवाना है? अगर मेरे पास दो आईडी है या फिर किन्हीं का भी आईडी है जो कि रियल आईडी है, दोस्त मुहिम फैमिली सर्कल में दो चार मोबाइल तो होते ही होंगे भाई, तो क्या करना है कि सब मोबाइल से अपना page को सर्च करके वीडियो को फुल फुल वॉच करना है, ठीक है। अगर आप अपने वीडियो को स्टार्टिंग में फुल फुल वॉच करते हैं तो अब आपको facebook ज़्यादा रिकमेंड करेगा। देन उस उतना करने के बाद सिंपली सभी के facebook से अपने वीडियो को शेयर मारना है और स्टोरी में भी मारना है और शेयर भी मारना है। और देन आपका जो भी friends मिले या फिर कॉल करके बोलो भाई तुम मेरे वीडियो को पूरा देखो और सिंपली बस एक शेयर कर दो स्टोरी में भी और पोस्ट भी मार दो। अगर ऐसे करके आप अपने वीडियो को 10 15 20 जगह शेयर करवा लेते हो तब आपका वीडियो धीरे धीरे रैंक करना स्टार्ट हो जाएगा। ध्यान रखिएगा वीडियो के लिंक को फालतू ग्रुप में शेयर मत कीजिएगा, इससे आपको प्रॉब्लम होगा, आपका वीडियो का रीच डाउन होगा और आपकी आईडी लॉक होने का भी खतरा बरकरार रहेगा। तो वीडियो के लिंक को मत शेयर करना है, डायरेक्ट वीडियो को ही शेयर करना है, ठीक है। आप चाहते हो तो अपने वीडियो को, आपका जिस कैटेगरी का वीडियो उसी कैटेगरी के ग्रुप में आप अपने वीडियो को शेयर कर सकते हो, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो जाहिर सी बात है आज का वीडियो आपको जरूर से पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। कमेंट हमको बहुत ज्यादा मोटिवेट करता है। यार आप लोग वीडियो देखते हो लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हो भाई, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको ऐसे ऐसे वीडियो मिलते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, धन्यवाद।